नमस्कार, Apka Akhbar के YouTube channel पर आपका स्वागत है। मैं हूं प्रदीप सिंह। भारतीय जनता पार्टी ने या कहें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह की जोड़ी ने पूरे विपक्षी खेमे में उथल-पुथल मचा दी है। क्या हो रहा है ये समझना बड़ा मुश्किल है। जो हो रहा है वो क्यों हो रहा है ये भी समझ में आना थोड़ा कठिनाई हो रही है कि तार्किक रूप से जो होना चाहिए वो नहीं हो रहा है, और जो हो रहा है वो क्यों हो रहा है और किसके दबाव में हो रहा है, इसके बारे में केवल अंदाज़ा लगाया जा सकता है। दो तीन घटनाओं का जिक्र करता हूँ। एक तो राष्ट्रपति चुनाव के मुद्दे को लेकर। अब आप देखिए कि विपक्ष ने अपना एक साझा उम्मीदवार घोषित किया यशवंत सिन्हा को। राष्ट्रपति चुनाव की जिस दिन चुनाव आयोग ने घोषणा की उस दिन भागकर जो है आम आदमी पार्टी के नेता संजय सिंह मुंबई पहुंच गए और शरद पवार से कहा कि आप उम्मीदवार बन जाइए। वहाँ से सफलता नहीं मिली तो अब विपक्षी नेताओं की बैठक में आम आदमी पार्टी शामिल नहीं हुई, यशवंत सिन्हा के नामांकन में भी नहीं गई और न ही उनको समर्थन देने की घोषणा की है। तो ये तो हुई आम आदमी पार्टी। उसके बारे में कोई मतलब कोई बहुत उम्मीद नहीं थी कि ऐसा होगा। जहां कांग्रेस है वहां से वो शायद वहां न रहना चाहते हों, लेकिन केसीआर, के चंद्रशेखर राव, तेलंगाना के मुख्यमंत्री, जिनसे उम्मीद थी कि वो मतलब उनकी घोषित जो नीति है कि गैर भाजपा और गैर कांग्रेसी गठबंधन या जमावड़े के साथ रहेंगे, उन्होंने घोषणा की कि वो यशवंत सिन्हा का समर्थन करेंगे। अब आप इस बात को समझिए, 15 जून को जो विपक्षी नेताओं की बैठक हुई उसमें HemantSoren ने अपनी पार्टी का प्रतिनिधि भेजा, एक मंत्री को भेजा और लोकसभा सदस्य उनका जो है उसको भेजा। लेकिन 27 जून को जब नॉमिनेशन हो रहा था यशवंत सिन्हा का, HemantSoren दिल्ली में थे लेकिन उस नॉमिनेशन में नहीं गए, न ही ये घोषणा की कि वो किसको समर्थन देंगे। शनिवार को उनकी पार्टी की बैठक रांची में हुई, शिबू सोरेन के घर पर हुई, जिसमें तय किया जाना था कि जेएमएम किसको समर्थन देगी, यशवंत सिन्हा को या फिर द्रौपदी मुर्मू को, लेकिन वहाँ कोई फैसला नहीं हुआ। ये कोई बड़ी बात नहीं है पार्टियों की बैठक हो और उसमें कोई फैसला ना हो पाए, क्योंकि जेएमएम के लिए बड़ी मुश्किल बात है कि वो है तो यूपीए के खेमे में, इसलिए यशवंत सिन्हा का समर्थन करना चाहिए, लेकिन द्रौपदी मुर्मू आदिवासी है तो इसलिए उनका विरोध करना उनको भारी पड़ सकता है। फिर उनका उड़ीसा से उनका भी संबंध है, तो कुल मिलाकर उनके लिए ये उहापोह की स्थिति हो सकती है, ये तो बात समझ में आ सकती है। लेकिन जो शनिवार की बैठक के बाद कहा गया वो आश्चर्य में डालने वाली बात है। कहा यह गया कि HemantSoren जाएंगे दिल्ली, उसके बाद फैसला होगा। दिल्ली जाएंगे तो क्या करेंगे?
दिल्ली में वो केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से मिलेंगे, उसके बाद फैसला होगा कि किसको समर्थन करना। अब ये बड़ी विचित्र सी बात है कि एक विपक्षी दल जो भाजपा का विरोधी है, जिस भाजपा पर आरोप लगाता रहा है कि उसकी सरकार गिराने की कोशिश कर रही है, उसके खिलाफ जो है केंद्रीय एजेंसियों को पीछे छोड़ दिया है, वो उसका, उसका नेता और मुख्यमंत्री जो है वो केंद्रीय गृह मंत्री से मिलकर ये तय करेगा कि उसको राष्ट्रपति चुनाव में किसका समर्थन करना है। तो इसका मतलब तो यही निकलता है अर्थ कि जिसको कहेंगे केंद्रीय गृह मंत्री उसका समर्थन करेंगे, और तो, और तो कोई उसका अर्थ निकलता नहीं। लेकिन बात इतनी नहीं है, बात ये है। अच्छा, HemantSoren पर आते हैं अभी, क्योंकि HemantSoren की दिक्कतें बहुत ज़्यादा हैं। उनको 12 जुलाई को आचार संहिता के उल्लंघन के मामले में अदालत में पेश होना है। उनको निजी पेशी से अदालत ने छूट देने से मना कर दिया। 30 जून को रांची हाई कोर्ट को फैसला देना है कि उनके खिलाफ जो आरोप लगे हैं भ्रष्टाचार के, उसकी सीबीआई की जांच हो कि नहीं। मंगलवार को यानी 28 जून को उनको चुनाव आयोग के सामने पेश होकर बताना था कि उनके नाम से जो, जो खान का पट्टा आवंटित हुआ था उसके बारे में सफाई देनी थी। उनकी सदस्यता दांव पर लगी है, उनकी सदस्यता जानी है, ये मेरे हिसाब से पक्का है। अब जब तक मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तब तक वो चुनाव आयोग के सामने खुद पेश हुए, अपने वकील के जरिए पेश हुए या नहीं हुए, इसकी कोई खबर नहीं आई है। हालांकि चुनाव आयोग दो बार उनको एक्सटेंशन दे चुका है, ये फाइनल डेट थी, इस पर उनको उपस्थित होना ही था। तो मुझे लगता है कि वो उपस्थित हुए होंगे, लेकिन उसकी बात बाद में पता चलेगी। अभी ज़रा सा राष्ट्रपति चुनाव की बात कर लेते हैं कि जो उथल-पुथल हो रही, जिसकी बात मैं कर रहा था कि सबसे पहले राष्ट्रपति चुनाव के लिए विपक्षी उम्मीदवार के चयन की पहल की MamataBanerjee ने, पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री। उन्होंने घोषणा की कि तीन दिन बाद ये बैठक होगी दिल्ली में, उसमें सभी नेताओं को आमंत्रण दे दिया जो सत्रह अठारह पार्टियां थीं। जब बैठक हुई, बैठक में डीएमके के प्रतिनिधि ने जिस तरह से उनको लताड़ा, और मैंने इस पर एक वीडियो बनाया था और कहा था कि MamataBanerjee ने अपने को अपमानित महसूस किया। उनका रेजोल्यूशन रिजेक्ट कर दिया गया, तीन पेज का बनाकर लाई थी, उसके बाद चार छः वाक्य का रेजोल्यूशन पास हुआ, और वो तो लंबा चौड़ा रेजोल्यूशन बनाकर लाई थी बीजेपी के खिलाफ, वो नहीं हुआ। जिसका नाम प्रपोज किया वो नहीं हुआ। अब उसके बाद उन्होंने बंगाल जाकर यशवंत सिन्हा का नाम चलाया। मैं तो मानता था कि पहले से उन्होंने तय किया हुआ था यशवंत सिन्हा का नाम। उनको मालूम था कि हो सकता है कि कांग्रेस विरोध करे अगर पहले ही, पहली ही बैठक में उनका नाम लेती।
खैर, यशवंत सिन्हा का नाम जिस दिन ऑफिशियली डिक्लेयर होना था, विपक्षी दलों की बैठक जिस दिन हुई, उसमें MamataBanerjee आई ही नहीं। आप इससे अंदाज़ा लगाइए। अच्छा, ये ये माना जा सकता है कि चलिए कोई व्यस्तता थी, उनको पता था ये औपचारिकता भर थी, लेकिन जब नॉमिनेशन हुआ यशवंत सिन्हा का, जो अभी चंद दिन पहले तक उनके राष्ट्रीय उपाध्यक्ष थे, उनका नॉमिनेशन हो रहा है राष्ट्रपति पद के चुनाव के लिए और MamataBanerjee फिर नहीं आई। ये किसी के समझ में नहीं आ रहा है कि MamataBanerjee को किस बात का डर लग गया है। इस समय बहुत से मुख्यमंत्री डरे हुए हैं। उद्धव ठाकरे को देखकर बाकी लोगों के मन में डर बैठा हुआ है कि ऐसा तो नहीं मेरा भी नंबर आएगा। अब किसका आएगा किसका नहीं आएगा पता नहीं है। हालांकि शुभेंदु अधिकारी ने कह दिया कि बंगाल का भी नंबर आएगा, तो मुझे नहीं लगता कि MamataBanerjee इससे डरी होंगी, लेकिन कुछ तो बात हुई है, कोई तो मामला है जिसकी वजह से उनका इतना अजीब व्यवहार है। सुपर एक्टिव थी राष्ट्रपति चुनाव को लेकर, उनको लग रहा था कि इस पहल से वो अपना नेशनल लीडरशिप का जो दावा है उसको थोड़ा और आगे बढ़ाएंगी, लेकिन एकदम सीन से ही गायब हो जाएंगी, ये तो किसी ने 10 दिन 15 दिन पहले सोचा ही नहीं था। तो MamataBanerjee किस लिए डरी हुई है? डरे हुए राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत भी हैं। अचानक पता नहीं क्या हुआ, सब कुछ ठीक चल रहा था, राज्यसभा चुनाव में गांधी परिवार के तीनों उम्मीदवारों को जिता दिया, मानकर चल रहे थे कि अब जो है एक डेढ़ साल का जो कार्यकाल बचा है वो निष्कंटक है। अचानक उन्होंने सचिन पायलट पर हमला शुरू कर दिया और सचिन पायलट को देखिए वो निश्चिंत नज़र आ रहे हैं। उन्होंने कहा बुज़ुर्ग आदमी हैं, उनकी बात का मैं बुरा नहीं मानता। सचिन पायलट को उन्होंने निकम्मा और जाने क्या क्या कह दिया, तो वो क्यों डरे हुए हैं? उनको ऐसी क्या खबर मिल गई है, उनको ऐसी क्या आशंका है, ये भी किसी को मालूम नहीं। देखिए इतना कुछ चल रहा है। अब लौट कर आते हैं HemantSoren पर। HemantSoren के बारे में कहा जा रहा है, उनकी पार्टी के लोग ही कह रहे हैं कि उद्धव ठाकरे की हालत देखकर, जहां बड़े-बड़े दिग्गज उद्धव ठाकरे के साथ खड़े थे शरद पवार, भारी रणनीतिकार, कुछ नहीं कर पाए। फिर कह रहा हूँ उनकी नाक के नीचे से जो है 40 एमएलए चले गए। उद्धव ठाकरे, शरद पवार और पूरी कांग्रेस पार्टी इनकी नाक के नीचे से 40 एमएलए मुंबई से चले गए, इनको पता नहीं चला। सरकार चली ही गई है, कुछ नहीं कर पाए शरद पवार जो इस सरकार के आर्किटेक्ट थे। तो ये हाल देखकर HemantSoren डरे हुए हैं। क्यों डरे हुए हैं? उनको मालूम है कि जब चाहेगी बीजेपी उनकी सरकार गिरा सकती है। ये HemantSoren को भी पता है। कौन लोग सरकार बनवाने में बीजेपी की मदद करेंगे ये भी उनको पता है। किस किस पार्टी के लोग मदद करेंगे ये भी पता है। उनकी पार्टी के कौन से लोग जो है इसमें मददगार हो सकते हैं ये भी पता है। ये सब जानने के बावजूद डरे किस बात से हैं? जब ये सब पता है तो मालूम है कि सरकार तो जानी है।
उनको वही डर सता रहा है जो उद्धव ठाकरे को सता रहा है कि सरकार ही नहीं जाएगी, पार्टी भी जाएगी। अब पार्टी पर कब्जे की लड़ाई होने वाली है, जेएमएम में भी इसकी तैयारी चल रही है। होगी कि नहीं मुझे नहीं मालूम, लेकिन इतना मैं कह सकता हूँ कि इसकी तैयारी चल रही है और इसकी तकनीकी, कानूनी हर तरह की तैयारी चल रही है। अब वो क्या स्वरूप लेगा, वो हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा, तो रांची में खबर ये है, चर्चा ये है, जेएमएम के अंदर चर्चा ये है कि HemantSoren केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के सामने दंडवत हो गए हैं। उनको लग रहा है कि अगर उनकी शरण में चले जाएंगे तो सरकार भले चली जाए, पार्टी बच जाएगी। तो इस समय जो मुख्यमंत्री हैं वो सरकार बचाने से ज़्यादा अपनी पार्टी बचाने में लगे हुए हैं। तो उद्धव ठाकरे के बाद दूसरे नेता बन सकते हैं HemantSoren, जिनको अपनी पार्टी के ही चले जाने का खतरा है, पार्टी के ही हाथ से निकल जाने का खतरा है। अब शनिवार को उनकी मुलाकात तो हो गई केंद्रीय गृह मंत्री से, लेकिन उसके बाद उन्होंने कोई बयान नहीं दिया। उनकी ओर से और बीजेपी की ओर से दोनों तरफ से जो बयान आए हैं, सिर्फ इतना कहा गया है कि राष्ट्रपति चुनाव के मुद्दे पर बात हुई। तो बात हुई तो कुछ फैसला भी होगा, फैसला कोई बता नहीं रहा है। लेकिन माना ये जा रहा है, जो जेएमएम के सूत्र हैं उनके मुताबिक HemantSoren केवल सरकार गिरने से ही नहीं डरे हुए हैं, जिस तरह के मामले उनके खिलाफ जो आरोप हैं, जो मुकदमे चल रहे हैं, जो जांच हो रही है, उसमें उनके जेल जाने की पूरी पूरी संभावना है। तो उनको जेल से भी बचना है। तो अब क्या-क्या बचाएं, जेल जाने से बचें कि सरकार बचाएं कि पार्टी बचाएं? तो उनको लगा कि सबसे अच्छा तरीका ये है कि शरणागत हो जाओ। अब ये भारतीय जनता पार्टी पर निर्भर करता है कि वो शरण में आए हुए की रक्षा करेगी या उसकी जो योजना है, जो रणनीति है, उस पर आगे बढ़ेगी। HemantSoren ऑफर क्या कर रहे हैं इस पर निर्भर करेगा कि अगला कदम भारतीय जनता पार्टी का क्या होगा। लेकिन आप ये इस बात की संभावना, बल्कि मैं कहूँगा प्रबल संभावना है कि झारखंड में सत्ता परिवर्तन हो सकता है। HemantSoren की सदस्यता को लेकर जो मैंने पिछला वीडियो बनाया था, उससे मैं अभी तक उस स्टैंड से हटा नहीं हूँ। उनकी सदस्यता जानी है, उनकी सरकार जानी है। सवाल यह है कि सरकार किसकी बनेगी, उसका स्वरूप क्या होगा, क्योंकि चुनाव आयोग की रिपोर्ट जाने के बाद राज्यपाल के सामने कोई और विकल्प नहीं होगा सिवाय उनकी सदस्यता खत्म करने के।
तो वो तो बचना नहीं है। अगर 30 जून को हाई कोर्ट ने फैसला सुना दिया कि सीबीआई की जांच होगी, जो भी भ्रष्टाचार के जितने मामले हैं, तो और मुश्किल है। तो कुल मिलाकर देश की राजनीति में, खासतौर से विपक्ष की राजनीति में बड़ी उथल-पुथल है। आशंका है, डर है। और ये आशंका और डर क्यों है? क्योंकि अपनी पार्टी में अपने लोगों की उपेक्षा की है, क्योंकि सत्ता में आने के बाद लक्ष्य बनाया किस तरह से और कितना ज़्यादा और कितनी जल्दी पैसा कमा सकें, ये उस सब का नतीजा है। ईमानदार आदमी नहीं डरेगा कभी, लेकिन बेईमान आदमी ज़रूर डरेगा। तो ये आप समझिए कि भारत की राजनीति में इस समय बेईमानों के बुरे दिन आ गए हैं। अब उनमें से कितने फंसेंगे, कितने जेल जाएंगे, ये तो मुझे पता नहीं है, लेकिन इनमें से काफ़ी लोगों के जेल जाने का प्रबल योग बन रहा है, ऐसा दिखाई दे रहा है। लेकिन कानून की चक्की है, थोड़ा धीरे-धीरे पीसती है, लेकिन पीसती बहुत महीन है। तो इस अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।